Welcome dear students, आप सभी का स्वागत है RS SIR के यूट्यूब चैनल पर और हम सब लाइव हैं एक नए सेशन के साथ में। आज का जो टॉपिक आपका होगा वो होगा इंटीग्रेशन। हालांकि यहाँ पर एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव आपको नज़र आ रहा होगा, लेकिन टॉपिक आपका इंटीग्रेशन होगा। ठीक है जी, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव के मैंने आपको पार्ट सोल्व करवा दिए हैं। आज का जो टॉपिक हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इंटीग्रेशन। ठीक है, जितना इंटीग्रेशन मैंने आपको पढ़ाया केवल उसी के क्वेश्चन है, और जैसे जैसे हम आगे आपको डील करते जाएंगे हर टाइप का इंटीग्रेशन पढ़ाते जाएंगे और उसी टाइप के क्वेश्चंस भी आपके इंक्लूड कर लिए जाएंगे। ठीक है जी, चलो देख लेते हैं एक बार NDA के जो क्वेश्चन है वो क्या बोलते हैं, है ना, क्या चाहते हैं अपने से। चलो आओ फटाफट आओ बेटा, सारे के सारे बच्चे, जो भी बच्चे नहीं आए हैं उनको फटाफट से बुला के लाओ, फिर हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। अनअकैडमी लर्निंग ऐप आप अपने गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए और वहां पर आप कैटेगरी चूज करिए NDA airforce navy X Y category, और फिर आप फॉलो करिएगा रामस्वरूप सयानी सर को, मतलब RS SIR को, जो कि ऑल इंडिया के नंबर वन एजुकेटर है। इनको फॉलो करने के बाद में सुबह इनका स्पेशल क्लास आता है आठ बजे, ये वाला क्लास आप ज्वाइन कर सकते हो। ये वाली जो क्लासें हैं ये आपकी प्लस की क्लासें हैं। प्लस का बैच आप ज्वाइन करने के लिए आपको सब्सक्रिप्शन बाई करना पड़ेगा, जिसके चार्जेस आपके पास ये हैं। लेकिन अगर आप ये वाला कोड अप्लाई करते हो तो टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको इससे मिल जाएगा। हाँ जी, देख लीजिएगा। आगे जो क्लासें आपके पास है, मैथ्स की जो क्लासें हैं वो आपके पास इस तरीके से होगी। मैथ्स का कॉन्सेप्ट आपका नाइन ए एम पर होगा, सुबह नौ बजे मैथ्स का कॉन्सेप्ट होता है। वन पी एम पर मैथ्स का प्रैक्टिस सेशन होता है। और उसके बाद में अगर मैं बात करूं मैथ्स का प्रैक्टिस सेशन, जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है, यूनिक कंटेंट, बहुत अच्छा कंटेंट आपको दिया जा रहा है यहाँ पर। और इसका कंपैरिजन तो आपने कर ही लिया होगा, इस कंटेंट का कोई कंपैरिजन वैसे है भी नहीं, और बहुत दिल से आपके साथ में मेहनत करी जा रही है बेटा। ठीक है मेरे लाल, आ जाओ फटाफट पूरे जोश के साथ में। टीम स्पेस RS SIR हमारा Telegram चैनल है और इस Telegram चैनल को प्रत्येक बच्चे को फॉलो करना है, क्योंकि यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाती है। क्लासेस से पहले दस मिनट पहले आपको जगा दिया जाता है कि भाइयों जाग जाओ फटाफट से, क्लास स्टार्ट होने वाली है। ठीक है मेरे लाल, चलो जी, जो बच्चा आ चुका है क्लास में पूरी शिद्दत के साथ में, पूरे विश्वास के साथ में, अपने माँ बाप के चरणों में वंदन करके क्लास को स्टार्ट करेगा पूरे जोश के साथ में, I love my parents बोलकर फटाफट से बेटा, है ना, फटाफट। चलो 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 फटाफट से I love my parents का कमेंट करिए और फिर हम स्टार्ट करते हैं आज का बेस्ट और most important session, previous year के क्वेश्चन। आपको अंदाजा हो जाएगा कि हम किस लेवल पर हैं। आज के इस क्लास के बाद में आपको अंदाजा हो जाएगा कि आप इंटीग्रेशन में किस लेवल तक का पढ़ चुके हो। ठीक है जी, चलो अंदाजा करवाना आपसे स्टार्ट करते हैं। लेकिन मेरा वादा है सर आपसे, है ना, और आप भी वादा करिएगा, प्रोमिस करिएगा कि सर जितने क्वेश्चन आप दोगे उनको हम दिल से सोल्व करने की कोशिश करेंगे। सपने तो सब देखते हैं बेटा, सपनों के अंदर जान डालना बिनानी सीमेंट का काम नहीं है, <laughs> आपका काम है, आपको जान डालनी पड़ेगी, सपनों के अंदर जान डालनी पड़ेगी।
आप डीमोटिवेटेड इस वजह से होते हो कि जैसा आप सोचते हो उस तरीके से मेहनत नहीं कर पाते हो। अगर आप जैसा सोच लेते हो टीम आर एस के बराबर भी अगर आप मेहनत कर लेते हो तो पता नहीं आपका कंपटीशन बहुत इजीली निकल जाएगा। बहुत इजीली आप अपने दोस्तों को, अपने कॉम्पिटिटर को बहुत पीछे छोड़ पाओगे। जो बच्चे ऑफलाइन में प्रिपरेशन कर रहे हैं, कोई बच्चा पेड कोर्स लेकर प्रिपरेशन कर रहा है, उन बच्चों को आसानी से पीछे छोड़ पाओगे। मैं केवल मैथ्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है जी। स्टार्ट करते हैं मेरे लाल, स्टार्ट हो रही है क्लास, है ना। पहला सवाल, पहला सवाल, पहला सवाल, पहला सवाल। क्वेश्चन की औकात देख के बात करना, क्वेश्चन की औकात देख लो। NDA 2019 का सवाल है, NDA 2019 का सवाल है मेरे लाल। इसको नहीं फोड़ा तो कुछ नहीं फोड़ा, इसको नहीं फोड़ा तो कुछ नहीं फोड़ा, और इसको लगा डाला तो लाइव जिंगा लाला। लगा दे फिर फटाफट। ई की पावर में लिखा हुआ है, ई की पावर में बेटा एग्जामिनर भी अपने को मौका दे रहा है कि भाई साहब पास हो जाओ आप, लेकिन अपन कोशिश ही नहीं कर रहे हैं, है ना। क्वेश्चन को ई की पावर है सर एक्स लोग ए, ठीक है मेरे लाल, ऐसा लिखा हुआ है ई की पावर। यहाँ पे क्या है, यहाँ पर बेस ऑलरेडी ई रहता है, इसका इंटीग्रेशन करना है यार, इसका इंटीग्रेशन करना है। टुच्चू सा सवाल है, बोल बकिया उदाहरण दो साल ही। <laughs> आगे बात समझ में क्या करोगे आप? आप ये करोगे कि सर लॉग के अंदर मल्टीप्लाई में जो नंबर है वो चला जाएगा पावर में। इसका मतलब आपका ये आ जाएगा ई लॉग ई, ए की पावर एक्स डी एक्स आ जाएगा। इसका मतलब आपने क्या कहा कि सर ई लॉग ई क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। सही बात है क्या, ई लॉग ई वन हो जाएगा। इसका मतलब क्या बचा भाई, ए की पावर एक्स बचा। और ए की पावर एक्स का इंटीग्रेशन जब आप करोगे तो क्या पाओगे जी, ए की पावर एक्स का इंटीग्रेशन कि सर ए की power x upon log a. और बेटा ध्यान रखना, ऐसा करने पर जो लॉग का बेस होता है ना आपके पास, वो कितना होता है, ई होता है। ध्यान रखना, चाहे ए की पावर में ए की वैल्यू कुछ भी हो, ए की वैल्यू कुछ भी हो, हमेशा बेस ई रहेगा। तो आंसर देखो ए की power x upon log a, जिसको एल एन भी लिख दिया जाता है। ठीक है मेरे लाल, आया कि नहीं सवाल? ए ऑप्शन NDA 2019 का सवाल उड़ाया तूने। अगला सवाल NDA 2018 का सवाल, NDA 2018 का सवाल देख ले भाई, देख ले, कॉन्सेप्ट की ताकत देख ले और जवाब दे दे फिर फटाफट से क्या होगा। ई की पावर में है एल एन, एल एन का मतलब होता है ऐसा लॉग जिसका बेस ई हो, और इनपुट में लिखा हुआ है सर टेन एक्स। NDA 2018 का सवाल, बड़ी बेइज्जती करी है इस सवाल की, हैं, बहुत बड़ी बेइज्जती। लगाओ बच्चा बच्चा उड़ा सकता है इस सवाल को बेटा, बच्चा बच्चा उड़ा सकता है। लगाओ ई की पावर लॉग के अंदर बेस ही इनपुट है टेन, कि गुरुजी इससे ये गायब, क्या बचा जी टेन बचा, ये तो वन हो जाएगा, क्या बचा टेन, और टेन एक्स का इंटीग्रेशन जब आप करोगे तो क्या आएगा, टेन एक्स का इंटीग्रेशन होगा log sec x, tan x का इंटीग्रेशन होगा लॉग सेक एक्स प्लस का सी। इसका मतलब सर आंसर क्या आएगा जी आपका बी ऑप्शन, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर। छाती फाड़ दी क्वेश्चन की, वारे मेरे शेर वाह। हाँ शेर तो छाती पे ही वार करते हैं, हाँ कुत्ते भौंकते हैं पीछे से तो। <laughs> चलो जी अगला सवाल, चलो बेटा अगले सवाल का जवाब देना। Sine cube x into cos x, NDA 2018 का सवाल मेरे लाल, NDA 2018 का सवाल, NDA 2018 का सवाल। क्या समझते हो आप ऐसे ऐसे क्वेश्चंस को, क्या समझोगे यार, ऐसे क्वेश्चंस को क्या समझोगे? आपने तो बहुत अच्छे लेवल से स्टडी करी है, बहुत अच्छे लेवल से कॉन्सेप्ट आपने पढ़े हैं। NDA 2018 का सवाल, बहुत बड़ी बेइज्जती है सर, बहुत बड़ी बेइज्जती है। अरे बेटा साइन एक्स का डेरिवेटिव अवेलेबल है ना, ये रहा, और मैंने कहा था जिसका डेरिवेटिव अवेलेबल होता है वो एज ए एक्स अज्यूम किया जाता है। तो सर ये जो साइन है ना इसको एज ए एक्स माना जाएगा। अगर मैं इसको एक्स मानता हूं तो एक्स की पावर तीन का क्या होगा कि सर एक्स की पावर चार बटा चार प्लस का सी। बात समझ में आई, एक्स की पावर चार बटा चार। ये जो मेरे पास साइन की पावर फोर है, क्या मैं इसको ऐसा लिख दूं क्या, साइन स्क्वायर का स्क्वायर अपॉन फोर प्लस का सी। और सर ये जो साइन स्क्वायर लिखा हुआ है इसको लिख देंगे one minus cos square, one minus cos square का square upon four. D option आपका राइट है। थोड़ा सा मेकअप था वो भी ऑप्शन के अंदर था, थोड़ा सा मेकअप था वो भी कहाँ, ऑप्शन के अंदर मेकअप था। बाकी तो गुरुजी मेकअप आप उतार देते हो, बड़े शानदार हो। अगला सवाल आ जाओ, अगला सवाल बोलो, बताया कि नहीं बताया? सेम क्वालिटी का क्वेश्चन बता चुका हूं मैं आपको। हाँ जी देख लो क्या है क्वेश्चन, वन अपॉन टू की पावर एक्स माइनस वन। मैंने टू की पावर एक्स की जगह ई की पावर एक्स लिखा था और कोई चेंजेस नहीं है। लगाओ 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 फटाफट। देखो जरा कि सर इसको टू की पावर माइनस एक्स से मल्टीप्लाई कर दूं डिफरेंशिएशन अवेलेबल करने के लिए, क्योंकि सर टू की पावर एक्स का टू की पावर एक्स लोगे होता जो नहीं है, तो आप टू की पावर माइनस एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, तो ऊपर आ जाएगा टू की पावर माइनस एक्स, टू की पावर माइनस एक्स से इसको मल्टीप्लाई करोगे एक, माइनस टू की power minus x d x.
बोल मेरे लाल, डिफरेंशिएशन अवेलेबल है क्या? नीचे वाले का डिफरेंशिएशन देख कि सर वन का तो होगा जीरो, टू की पावर माइनस तो है, टू की पावर माइनस एक्स का टू की power minus x minus one log two, ऐसा होता है, ऐसा होता है, ठीक है जी। माइनस माइनस क्या हुआ जी, प्लस हुआ, माइनस माइनस क्या हुआ, प्लस, इसका मतलब ऊपर प्लस का है। कमी है तो किसकी, लॉग की, तो सर हम लॉग को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं, लॉग का डिवाइड कर देते हैं, और जो लॉग आता है ना ऐसे केस में उसका बेस हमेशा ई होता है, ध्यान रखना। ऐसा लॉग जो आता है उसका बेस हमेशा ई रहता है, ध्यान रखना। कि सर अब डिफरेंशिएशन अवेलेबल है, हाँ बिल्कुल अवेलेबल है। तो जब भी डिफरेंशिएशन अवेलेबल होता है तो हम क्या करते हैं, हम ये करते हैं लॉग नीचे वाली संख्या, और लॉग नीचे वाली संख्या क्या है, वन माइनस टू की पावर माइनस एक्स प्लस आपका सी। देख लो बेटा आया कि नहीं आया। सर लॉग जिसका बेस ई होता है उसको शॉर्ट में एल एन लिखते हैं, लॉग जिसका बेस ई होता है उसको शॉर्ट में एल एन लिखते हैं। इसको इस तरीके से लिख दूं मैं, L N one minus two की power minus x upon L N two, इस तरीके से ये लिखा जाता है। देख लो जी, देख लो वन माइनस टू की power minus x upon L N two, कौन सा ऑप्शन, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर है, बी ऑप्शन। NDA 2018 का सवाल, औकात देख ली ना क्वेश्चन की, बड़ी बेइज्जती हुई ना। <laughs> मैंने क्या बताया था, मैंने यहाँ पर ई की पावर एक्स बताया था, समझे? मतलब मैंने कहा बेटा कॉन्सेप्ट के सवाल मिलेंगे, हंड्रेड परसेंट मिलेंगे, इतनी तैयारी करवा के भेजूंगा एग्जाम में कि सवाल मिलेंगे बेटा। आगे चलो, अगला सवाल देखो जी, tan inverse sec x plus tan x, trigonometry का यूज है। Tan inverse sec x plus tan x d x आपको बताना है क्या होगा। Tan inverse sec x plus tan x, बोलिए फटाफट। Tan inverse sec x plus tan x, कहानी है तो गुरुजी इनकी कहानी है, इनकी sec x plus tan x की, sec x plus tan x. अच्छा जी सर, इसको साइन कोस में चेंज करूं तो क्या ऐसा आएगा, one plus sine x upon cos x आएगा। और बेटा इसका फॉर्मूला आपको पता है क्या, इसका फॉर्मूला क्या होता है? सर इसका फॉर्मूला होता है tan pi by four plus x by two होता है। याद कर लो, याद कर लो, इसका फॉर्मूला होता है tan pi by four plus x by two. One plus sine x upon cos x का फॉर्मूला होता है tan pi by four plus x by two. तो इसकी जगह जब मैं ये लिखूंगा तो बाहर तो क्या है जी, टेन इनवर्स है, और अंदर है sir tan pi by four plus x by two, pi by four plus x by two, ठीक है। टेन से tan inverse cancel, pi by four अकेला है, कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का होता है कांस्टेंट इंटू एक्स। इसका जब आप करोगे तो x का होगा x square by two, two से मल्टीप्लाई और होगा फोर प्लस का सी। देख लो मेरी जान फटाफट से कौन सा आंसर आया, pi by four into x plus x square by four पहले ही मिल गया, ज्यादा दूरी पर नहीं मिला। आंसर है सर आपका कौन सा ऑप्शन, पहला ऑप्शन सही है क्या? ए ऑप्शन पक्का प्रत्येक बच्चे का सही है हंड्रेड परसेंट। तो लाइक में कंजूसी काहे करी, गलत हो जाएगा। अगला सवाल, NDA 2017 के सवाल की छाती फाड़ दी अपन ने। आगे चलो और आ जाओ, NDA 2017 का एक और सवाल सर, NDA 2017 फर्स्ट एग्जाम का सवाल आपके लिए बेटा बहुत सिंपल क्वेश्चन है। और बेटा ये सवाल तो एनसीईआरटी का सवाल है मेरे लाल, अधिकतर जो क्वेश्चन है ना, ये अधिकतर क्वेश्चन वो एनसीईआरटी में से ही है। तो इसका मतलब एनसीईआरटी से पढ़ना गुरुजी जरूरी है क्या? बेटा इंटीग्रेशन जो है ना वो एनसीईआरटी में से जरूर कर लेना, मेरे साथ साथ में इंटीग्रेशन करते जाओ बेटा आप उसमें से, है ना। एक्सरसाइज जो है ना 7.1 7.2, वो एक्सरसाइज और एग्जांपल्स करते रहो साथ के साथ में, आपके कॉन्सेप्ट सुपर डुपर हो जाएंगे। X ई की पावर माइनस वन, एक्स की पावर ई माइनस वन, ई की पावर एक्स माइनस वन। देखो मेरे लाल, नीचे वाले का डिफरेंशिएशन अगर मैं करूं, x की पावर e का क्या होगा कि सर x की पावर e का x की पावर n के तरीके से पावर आगे और एक पावर कम, e की पावर x का कि सर e की पावर x ही होता है। अगर मैं इस पूरे में से e कॉमन ले लूं, e अगर मैं कॉमन ले लूं तो सर यहाँ पे तो e है, इस वजह से बाहर आ गया, यहाँ पे नहीं है तो e का डिवाइड होगा। इस e को जब आप ऊपर लेके जाओगे तो इसमें से पावर कम हो जाएगी, e इंटू एक्स की power e minus one plus e की power x minus one into d x बराबर आएगा डी टी। बोल बेटा कमी किसकी है? सर e की कमी है और कोई कमी नहीं है, e की कमी है। तो इसका मतलब मैं क्या कहूं कि सर यहाँ पे मैं e से मल्टीप्लाई और e का डिवाइड कर दूं, चल जाएगा कि चलेगा सर? इस नीचे वाले टर्म का डिफरेंशिएशन यहाँ अवेलेबल है, तो वन अपॉन ई लोग नीचे वाली संख्या और लोग नीचे वाली संख्या x की पावर e प्लस e की पावर x, तो इसका मतलब ऑप्शन कौन सा है जी? डी ऑप्शन है। ऑप्शन है आपका D option, D option, D option. ठीक है, ठीक है, बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा। अमित कुमार पॉल सी नहीं बी डी होगा, बिल्कुल बढ़िया बेटा, आपका करेक्शन बहुत शानदार, बहुत शानदार बेटा, बहुत बढ़िया आया ना। चलो जी, अभी तो सर प्रीवियस ईयर की क्वेश्चन उड़ा रहे हो आप <laughs> कुछ चैप्टर स्टार्ट होते ही प्रीवियस ईयर के उड़ाने लग जाते हो, तो जब क्वेश्चंस आएंगे और जो लल्लू क्वेश्चन आएंगे उनका क्या होगा जी, हैं? अगला सवाल आ जाओ, NDA 2013 का सवाल, e की पावर में e की पावर x और इंटू e की पावर x, डिफरेंशिएशन देख लो सर आप किसका अवेलेबल है, डिफरेंशिएशन देख लो किसका अवेलेबल है, काम हो जाएगा फिर। NDA 2013 का क्वेश्चन, NDA ऐसा सवाल भी मिलेगा आपको, ये सवाल भी एनसीईआरटी में मिलेगा। एनसीईआरटी इंटीग्रेशन के लिए बहुत बढ़िया बुक है, क्वेश्चन नंबर सेवन का जवाब बेटा आप जरा देखना, क्या इस टर्म को अगर मैं टी अज्यूम कर लूं, इस टर्म को टी अज्यूम करूं तो e की पावर x बराबर मैंने टी अज्यूम किया, इसका डिफरेंशिएशन मैं करूंगा तो e की power x into D x बराबर क्या हो जाएगा, t का वन इंटू डी टी हो जाएगा। इसका मतलब कि सर ये जो नंबर है ना ये पूरा, वो पूरा का पूरा रिमूव होगा डी टी से, ठीक है जी, ये रिमूव हो गया डी टी से, और इसकी जगह हम क्या रख देंगे, टी रख देंगे, e की पावर टी डी टी। तो सर e की पावर टी का क्या होगा, e की पावर टी का e की पावर टी ही होगा, और t की वैल्यू रख देंगे हम, t की वैल्यू e की पावर x है, तो e की पावर e की पावर x प्लस का c आपका राइट आंसर, e की पावर e की पावर x प्लस का c राइट आंसर, पहला ऑप्शन। बोलो कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई शंका, कोई लघु शंका, कोई विपत्ति, कोई आपदा, कोई परेशानी बता दो फटाफट से, या none of these. None of these तो गुरुजी ऑप्शन ही नहीं है। आया बेटा, कंफर्टेबल फील हो रहा है कि नहीं हो रहा है ये बताओ मुझे, are you feeling comfortable और नॉट, बताओ फटाफट, यस नो। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उड़ा रहे हो और इजीली उड़ा रहे हो आप, इजीली उड़ा रहे हो, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं, कोई परेशानी नहीं, नन ऑफ दीज भी नहीं, सब कुछ कुछ नहीं गुरुजी। <laughs> आया बेटा, आंख फोड़ दी क्वेश्चन की, वारे मेरे शेर। अगला सवाल ले ले, बड़ा बेवकूफ समझा है क्या हमारे को। NDA 2013 सेकेंड एग्जाम का क्वेश्चन, NDA 2013 सेकेंड एग्जाम का क्वेश्चन। चलो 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 बताओ फटाफट, कॉन्फिडेंस हाई होगा फिर क्लास जब सेव हो जाए तो कमेंट करके मुझे बताना, है ना, how how you are feeling, आप किस तरीके से फील कर रहे हो इस क्लास के बाद में। अरे भाई साहब गुरुजी ये सवाल तो बड़ा बेवकूफ़ समझा हमारे को, इन दोनों को अलग अलग कर दिया, क्या मैं इसको ऐसा कर सकता हूँ, दोनों को एक कर दो, sine square x plus cos square x, अगर मैं इसको ऐसा कर दूं तो कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं है गुरुजी। Sine square plus cos square हुआ एक, एक का इंटीग्रेशन करोगे तो कितना आएगा जी, एक्स प्लस का सी। इसका मतलब राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन, राइट आंसर होगा मेरी जान पहला ऑप्शन एक्स प्लस का सी। बेटा ये आप लोगों की, आप लोगों की मेहनत का सवाल है, या आपकी मेहनत की वजह से ऐसा हुआ है बेटा, ठीक है जी। आगे चलूं बेटा, लो जी, चलो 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 बताओ फटाफट। अरे भाई समझ में आया? हाँ ऐसा सवाल। अरे गुरुजी आपने ये तो कॉन्सेप्ट की क्लास में करवाया था, वही है क्या? हाँ भाई वही है, मैंने लिख दिया था log x, इसने लिख दिया एल एन एक्स, ठीक है, NDA 2013। बोल इसका डिफरेंशिएशन है कि नहीं है? log x का डिफरेंशिएशन है, ये रहा। अगर इसका डिफरेंशिएशन है नीचे वाले का तो सर आंसर आना चाहिए log नीचे वाला ब्रैकेट जिसका डिफरेंशिएशन है, तो इसका मतलब log log x L N L N x plus c. A option आपका राइट आंसर है। बोल मेरे लाल, आया कि नहीं सवाल? आगे चलूं? आगे चलो। क्वेश्चन नंबर टेन। <laughs> हंसी आती कभी कभी तो है। NDA 2013 के अंदर इतना टुच्चू सा सवाल, लल्लू सा सवाल। <laughs> बोलो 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 फटाफट। हाँ बड़ी बेइज्जती कर रहे हो सवालों की। अरे मेरे लाल, ई एल एन का मतलब ये होता है सर, ये वन हो गया, एक्स का करेंगे एक्स स्क्वायर बाई टू। बड़ी बेइज्जती करते हो आप सवालों की। NDA 2013 का सवाल। अब तक मुझे ये बताओ दस में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं अब तक? दस में से स्कोर बताओ, सवाल पूरे के पूरे प्रीवियस ईयर के जितना पढ़ाया उसमें से, अभी तो बाकी है, बाकी है, लेकिन क्वेश्चन मैं आपसे अभी जैसे जैसे पढ़ाने के बाद में करवाऊंगा ना क्वेश्चन, उसके बाद में उनकी बखिया उधेड़ देंगे। <laughs> चलो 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 बताओ फटाफट। एक बच्चे ने कमेंट किया है सर सूसू करवा दिया क्वेश्चन को। वारे मेरे शेर, <laughs> कहाँ से डायलॉग ढूंढ कर लाया है। कितने सवाल? दस में से दस, आठ। जो बच्चा लेट आया होगा ना वो कर पाया होगा छह सात सवाल, जो बच्चा स्टार्टिंग से वो दस उड़ा पाया होगा। आगे चलो आगे चलो आगे चलो आगे चलो, बताओ यार, बड़ी भारी बेइज्जती है भाई साहब। NDA 2012 का सवाल, बड़ी बेइज्जती करी सवाल की। वन अपॉन कोस स्क्वायर हुआ सेक स्क्वायर, और वन अपॉन साइन स्क्वायर हुआ कोसेक स्क्वायर, ठीक है जी। अच्छा सेक स्क्वायर का कितना, सेक स्क्वायर का बताना मुझे कितना, बोलो मेरे लाल, सेक स्क्वायर का होता है सर टेन एक्स और कोसेक स्क्वायर का क्या होता है माइनस का कोट एक्स, तो प्लस का कोट एक्स आ जाएगा, प्लस का सी आया। लेकिन गुरुजी ऐसा नहीं है सवाल, और ऐसा नहीं है तो रहने दो बेटा, ऐसा नहीं है तो क्या करें फिर अपन, है अपन मजबूरी है, साइन कोस में चेंज कर दो इसको, sine x upon cos x और plus cos x upon sine x. डरो मत सवाल से, आगे ट्रिग्नोमेट्री है थोड़ी सी। एलसीएम लेंगे, ये इधर मल्टीप्लाई, ये इधर multiply, sine square plus cos square one और one upon sine x into cos x, one upon sine x into cos x. इसको दो बटा दो से मल्टीप्लाई करना है एक बार, तो क्या आता है कि सर टू से मल्टीप्लाई करने पे two sine x into cos x, ये साइन टू एक्स का फॉर्मूला है। तो ये तो बना सर साइन टू एक्स और प्लस का सी, साइन टू एक्स जब ऊपर जाएगा तो बन जाएगा सर कोसेक टू एक्स। इसका मतलब राइट आंसर ये आएगा two cosec two x plus c. कहीं है क्या? ठीक है क्या? कितना ही घुमा ले इस सवाल को, मेरे लाल फोड़ने के लिए तैयार हैं। हो हो क्या बात है, देख लो NDA 2012 का सवाल, NDA 2012 का सवाल मेरे लाल। बोलो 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 फटाफट, क्वेश्चन नंबर 12। अरे बेटा इसका डिफरेंशिएशन है ना नीचे, जब भी किसी टर्म का डिफरेंशिएशन नीचे अवेलेबल होता है तो सर उसको एज ए एक्स अज्यूम किया जाता है, और एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है कि sir x square by two होता है। क्या होता है? X square by two plus c. कौन सा ऑप्शन है? पहला ऑप्शन सही आंसर है, पहला ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा, ए ऑप्शन राइट आंसर। और चलो आ जाओ अभी तो, क्या भाई बढ़िया सवाल है, NDA 2012 का सवाल सेकंड, NDA 2012 सेकंड। बोलो तो सही, काहे सर मारे हो? अरे सर आप देखो तो इन दोनों की पावर एक है, अगर पावर एक है तो इसका मतलब सर ये जुड़ जाएंगे ना, नीचे बेस भी तो मल्टीप्लाई होगा। बात सही है क्या बताओ, बात सही है? ऐसा लिख सकता हूं इसको। ये है सर कांस्टेंट, ये है कांस्टेंट, कांस्टेंट की पावर वेरिएबल। जब कांस्टेंट की पावर वेरिएबल होता है ए की पावर एक्स के जैसे समाकलन होता है, ए की पावर एक्स का समाकलन कि सर ए की power x upon log a होता है, ये होता है फॉर्मूला। ठीक है जी, देख लो कहीं दिख रहा है क्या ऐसा? हाँ सर दिख रहा है। और कहाँ दिखा सर? सी ऑप्शन की तरफ दिखा, सी ऑप्शन। टुच्चू सा सवाल है, टुच्चू सा। ठीक है, क्लियर है। क्वेश्चन नंबर तेरह उड़ा दिया अपन ने। आ जाओ फिर अगले सवाल की तरफ। एक्स स्क्वायर प्लस पाँच, उसकी पावर है सर पाँच बटा दो और into x d x. X square plus one की पावर पाँच बटे दो इंटू एक्स डी एक्स, आपको बताना है इसका इंटीग्रेशन क्या हो। बोलो जी, लाइक में कंजूसी नहीं होनी चाहिए मेरे लाल, लाइक में कंजूसी नहीं होनी चाहिए। और यहाँ पर आपके साथ में क्लास में जो बच्चे airforce वाले भी बैठे हैं और वो भी उसी स्पीड के साथ में क्वेश्चन की बैंड बजा रहे हैं, देखे जाओ आप लोग। अरे डिफरेंशिएशन है क्या, इस टर्म का डिफरेंशिएशन कि सर इसका डिफरेंशिएशन एक्स स्क्वायर का टू एक्स होता है, लेकिन यहाँ पे एक्स है, कोई बात नहीं, आप और कर दो, दो से मल्टीप्लाई कर दो, दो का डिवाइड कर दो। इसका मतलब जब आपने दो का डिवाइड कर दिया, ये है सर टू एक्स, तो टू एक्स को आपने लिख दिया इधर, और ये है sir x square plus one, उसकी पावर है पाँच बटे दो इंटू डी एक्स। बोल मेरे लाल, इसका डिफरेंशिएशन अवेलेबल है क्या? कि सर हाँ है। तो सर इसको एक्स माना जाएगा? हाँ माना जाएगा। एक्स की पावर पाँच बटा दो है तो सर पावर के अंदर एक जुड़ जाएगा और जो आता है उसी का नीचे डिवाइड होगा पांच बटा दो प्लस वन, और ये आएगा sir x square plus one. ठीक है जी, एक बटा दो ऑलरेडी आपके पास था, प्लस का सी राइट आंसर। तो सर ये आएगा, यहाँ पर आप होगा देखो कि एक्स स्क्वायर प्लस वन की पावर होगा सर सात बटा दो, नीचे भी आएगा सात बटा दो, ये एक बटा दो मल्टीप्लाई में है, इससे कट जाएगा। एक्स स्क्वायर प्लस वन की power seven by two, one by seven आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन। राइट आंसर होगा सी ऑप्शन। बेइज्जती पे बेइज्जती हो रही है, हम्म, बेइज्जती पे बेइज्जती हो रही है सवालों की। तो NDA 2012 का सवाल, आगे चलिए, आगे चलिए। ओहो, ये था सर बढ़िया वाला सवाल, बहुत बढ़िया वाला सवाल, बहुत ही classic question. L N ten, आपको इसका इंटीग्रेशन करना है जी, क्या होगा, कौन कौन से स्टेटमेंट सही होंगे। बच्चा बहुत गलती कर देता है ऐसे क्वेश्चंस के अंदर। क्वेश्चन तो बहुत लल्लू सा है लेकिन गलती कर बैठता है, है ना। L N ten, L N ten log ten का, लॉग टेन का डेरिवेटिव, लॉग टेन का इंटीग्रेशन। पहला स्टेटमेंट देखना जी, लॉग टेन, क्या इसका वैल्यू आप एक बता सकते हो क्या? इसका वैल्यू एक होता है क्या, मुझे बताओ, इसका वैल्यू एक होता है? नहीं सर, होता भी है लेकिन क्वेश्चन में दिया हुआ होता है बेस टेन मानते हैं तो। यहाँ पर, यहाँ पर बेटा देखो हम बेसिकली वैसे बता नहीं सकते लॉग टेन का वैल्यू वन, लेकिन अपन इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन में बेस ई लेकर काम करते हैं, तो सर ये एक्चुअल के अंदर ऐसा लिखा हुआ होना चाहिए। ठीक है जी, तो सर ये लिखा हुआ है एल एन का, तो मतलब ऐसा भी क्या है, एल एन लिखा हुआ है, इसका मतलब ऐसा लॉग जिसका बेस कितना है, ई है। तो इसका मतलब सर ये लिखा हुआ है, पहला लिखा हुआ है ऐसा ऐसा लिखा हुआ है, इसका आपको इंटीग्रेशन करना है। तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा कि सर ये तो है कांस्टेंट, ये तो है कांस्टेंट, इसका मतलब log ten base e ये तो कांस्टेंट, वन बचेगा, वन का कितना x और प्लस का क्या आएगा, c आएगा। अच्छा जी, इसके बारे में बता सकते हो आप क्या कि सर इसको एल एन टेन लिख सकते हो आप, L N ten into x plus का सी। क्या ऐसा है क्या आपके पास पहले के अंदर ऐसा है क्या कि नहीं सर यहाँ पर x है, एल एन टेन कहाँ गया, उसकी वैल्यू एक थोड़ी होती है, इसका मतलब पहला स्टेटमेंट गलत है। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट टेन की पावर x, टेन की पावर x का जब आप इंटीग्रेशन करोगे, देखो कितने बेसिक सवाल है, बच्चे को बेसिक नहीं पता रहता। ए की पावर x का होता है ए की power x upon log a होता है, और भाई साहब बच्चे देखते ही क्या कर देते हैं, log टेन की वैल्यू तो वन हो गई ना, हाँ तो भाई साहब वो कर देते हैं हाँ सर सही है, माइनस। क्यों बेटा, जब भी हम इंटीग्रेशन या डिफरेंशिएशन करते हैं उसके साथ में जब log आता है, उस log का बेस हमेशा ई होता है, उस log का बेस हमेशा क्या रहता है, ई। तो सर आंसर ये आना चाहिए। अब ये बता मुझे ये वन होगा क्या कि नहीं होगा, नहीं होगा तो ऐसा दिखना चाहिए था, नहीं दिखा, नहीं दिखा तो ये भी गलत है। और आपको क्या पूछा है, which of the above statement is और are correct, neither one और टू, डी ऑप्शन आपका करेक्ट है, दोनों के दोनों गलत है। ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन है बच्चों के दिमाग में, अभी भी बोल रहा हूं मैं, आप गलती करते हो, आप गलती ऐसा करते हो, एल एन टेन है या फिर आपका log टेन है कि सर डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन करने के बाद में जो log आता है ना उसका बेस हमेशा ई आता है, ये मान के चलो आप, ये होता है। फिर आपने log टेन की वैल्यू वन क्यों कर दी, log टेन की वैल्यू आपने वन क्यों कर दी, गलत बात है। और इस एल एन का मतलब तो बेस हमेशा ई है इसका तो, ठीक है ना, लपेटे गए ना, डी आंसर आएगा जी, डी आंसर। हाँ जी आगे चलो, बोलो बोलो, एनसीईआरटी में है कि नहीं क्वेश्चन, एनसीईआरटी में, और सुबह की क्लास में भी आपको सोल्व करवाया एनसीईआरटी का क्वेश्चन, एनसीईआरटी का question, one upon sine square into cos square, one upon sine square into cos square, बोलो मेरे लाल फटाफट। देखो जरा सर ये वन है, इस वन को लिखा जाएगा sine square x plus cos square x, sine square x plus cos square x, और नीचे जो लिखा हुआ है दोनों के नीचे अलग अलग लिख दो, sine square x into cos square x, इसके नीचे भी लिख दिया sine square x into cos square x, ये साइन स्क्वायर से साइन स्क्वायर, कोस स्क्वायर से cos square, one upon cos square हुआ सर सेक स्क्वायर एक्स, और वन अपॉन साइन स्क्वायर हुआ सर कोसेक स्क्वायर एक्स। तो सेक स्क्वायर एक्स का तो क्या होगा जी टेन एक्स, और कोसेक स्क्वायर एक्स का क्या होगा जी माइनस का कोट एक्स प्लस का सी। तो इसका मतलब टेन एक्स माइनस का कोट एक्स प्लस का सी कौन सा आया, बी ऑप्शन। NDA 2011 के सवाल की बेइज्जती हो गई है, NDA 2011 के सवाल की बेइज्जती।
बी ऑप्शन आएगा, एनसीईआरटी में है और एक्सरसाइज नंबर 7.1 में ही होगा शायद ये। अगला सवाल, अगला सवाल NDA 2011 मिला लेना, आज के बाद में आपको यकीन हो जाएगा ये कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन अधिकतर एनडी जो एनसीईआरटी वाली बुक है उसमें से आए हुए हैं, बाहर से एक सवाल नहीं है। साइन इनवर्स कोस एक्स का आपको करना है इंटीग्रेशन। साइन इनवर्स कोस एक्स, बोलो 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 फटाफट। अरे मेरे लाल, कोस एक्स को क्या लिखोगे आप? कोस एक्स को क्या लिखोगे? कोस एक्स को लिखोगे sine pi by two minus x, pi by two minus x, ठीक है जी। हाँ, ये साइन से साइन इनवर्स कटेगा। कोस को मैंने sine pi by two minus x लिखा था, पाई बाई टू का क्या होगा जी? Pi by two into x, और एक्स का क्या होगा जी? X square by two plus c. बोलो कौन सा answer? Pi by two into x minus x square by two, कौन सा ऑप्शन? पहला सवाल। फ्री में सिलेक्शन हो सकता है क्या सर NDA में? बोलो, अरे फ्री में सिलेक्शन हो सकता है NDA में? आपका विचार क्या है, है? आपका विचार क्या कहता है, क्या फ्री के अंदर पढ़ने से NDA में सिलेक्शन हो सकता है? जवाब करना जब क्लास सेव हो जाए तो कमेंट में। अगला सवाल, sine root x upon root x, sine root x upon root x. अगला सवाल, अगला सवाल, हाँ यस यस यस, जब टीम RS SIR है साथ तो फ्री में भी सिलेक्शन करवा सकती है, करवाए हैं पहले और अब भी करवा के देंगे। चलो जी, ये देखो जी, इसका डिफरेंशिएशन अवेलेबल है क्या? रूट एक्स का, रूट एक्स का डिफरेंशिएशन की गुरुजी रूट एक्स का डेरिवेटिव जो है ना, रूट एक्स का जो डेरिवेटिव है वो होता है one by two root x. क्या होता है जी? One by two root x. बात सही है। तो यहाँ पर किसकी कमी है? दो की कमी है, तो दो की कमी है तो दो से मल्टीप्लाई दो का डिवाइड, सही बात है। जब तक सर डिफरेंशिएशन इसका अवेलेबल था इधर, ठीक है जी, तो इसको हमने चलो टी मान लिया, तो टू ये हो जाएगा साइन टी, साइन टी का डेरिवेटिव करोगे तो माइनस का आएगा, और माइनस का देखो कहाँ है कि सर माइनस का टू कॉस टी प्लस का सी, टी की वैल्यू अंडर रूट एक्स। इसका मतलब कौन सा ऑप्शन रे? डी ऑप्शन आपका राइट आंसर है मेरे लाल, डी ऑप्शन राइट आंसर है। बोलो तो सही, सही है क्या? ठीक है, छाती फाड़ दी सवाल की, डी ऑप्शन। आगे चलो, अगला सवाल, बोल एनसीईआरटी में है कि नहीं है? आज यकीन करवा दूंगा तुम्हारे को, है ना। एनसीईआरटी, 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 एनसीईआरटी का सवाल। और शायद कहीं जहां तक मुझे लगता है एक्सरसाइज 7.2 का 17 नंबर का सवाल होगा, शायद 17 है या कौन सा है, मुझे याद तो आ रहा है कि है ये जरूर। चलो लगाओ, ई की पावर x 1 प्लस एक्स, सुबह वाली क्लास में नहीं करवाया, सुबह वाली क्लास में भी था। NDA 2010 का सवाल। कम ऑन गाइस, मेरे शेरों, फोड़ो सवालों को एक एक करके कि सर जो कॉम्प्लिकेटेड पार्ट होता है उसका डिफरेंशिएशन अवेलेबल होता है। आपने x e की पावर x को t मान लिया, ठीक है, x कांस्टेंट e की पावर x का e की पावर x प्लस e की पावर x तो कांस्टेंट x का कितना 1 इंटू डी एक्स बराबर कितना हो जाएगा, dt हो जाएगा। तो मेरे लाल इन दोनों में से e की पावर x कॉमन ले ले, x plus one into D x बराबर कितना आया, dt आया, ठीक है मेरे लाल। तो ये ऊपर वाली जो पूरी टर्म है, ऊपर वाली पूरी टर्म dt से रिमूव होगी क्या? हाँ सर होगी। One upon cos square t d t और one upon cos square sec square और सेक स्क्वायर का होगा टेन, टेन टी और टी की वैल्यू है एक्स ई की power x plus c. C option आपका राइट आंसर। ठीक है, क्या बात समझ में आ गई? आ गया, आगे चलो। सेक की पावर एन, मानता हूं सवाल बढ़िया है, लेकिन देखना सॉल्यूशन के बाद में ये सवाल भी टुच्चू सा लगेगा आपको। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 20। ये सवाल जरूर मैं मानता हूं कि बढ़िया है, आपको थोड़ा सोचने पर मजबूर कर देगा। सेक की power n into tan x आपको बताना है। NDA 2010 का क्वेश्चन है, NDA 2010 का सवाल है। लगाइए सर फटाफट, डिफरेंशिएशन अवेलेबल करने की कोशिश करो। इस सवाल का एक ही हिंट है, आप जरा देखने की कोशिश करो कि क्या डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन अवेलेबल है क्या नहीं है। बोलो क्या हुआ? डिफरेंशिएशन अवेलेबल करो यार। डिफरेंशिएशन किसका? अब देखो सेक को मानोगे तो sec x into tan x, tan को मानोगे तो सेक स्क्वायर। अब सेक स्क्वायर तो अवेलेबल हो नहीं सकता, सही है ना, सेक स्क्वायर तो नहीं हो सकता। ये सेक की पावर एन है, सेक की पावर एन है, क्या मैं इसको ऐसा लिखूं क्या, सेक की power n minus one into x? मुझे बता दो, लिख सकता हूं क्या मैं? बस मैं आपको ये पूछ रहा हूं, क्या लिख सकता हूं क्या, ऐसा लिख सकता हूं क्या? किसी बच्चे को दिक्कत है क्या ऐसी कि sir sec x into sec x, इसकी पावर एन माइनस वन, इसकी पावर एक, पावर जुड़ेगी, पावर एन हो जाएगी, वापस एन है, कोई दिक्कत नहीं है। डिफरेंशिएशन अवेलेबल करने के लिए आप एडजस्ट करना सीख जाओ।
तो सर ये देखो जी, ये जो सेक एक्स है ना, ये सेक एक्स, उसका डेरिवेटिव ये रहा पूरा sec x into tan x. तो इसका मतलब अगर मैं सेक एक्स को टी मान लूं तो सेक एक्स का डेरिवेटिव होगा आपका sec x into tan x into d x बराबर कितना होगा, डी टी होगा। कि गुरुजी बात तो सही है आपकी, ये जो पूरा का पूरा है वो डी टी से रिमूव हो जाएगा, हो गया रिमूव। तो सर इसकी जगह हम रखेंगे टी की power n minus one d t. अब टी की पावर एन माइनस वन का कि सर पावर के अंदर एक जोड़ दो और नीचे भी सर एक जोड़ दो प्लस का सी, तो टी की power n upon n plus c, t क्या है सेक, सेक की power n upon n plus c. कौन सा ऑप्शन आएगा जी, पहला ऑप्शन आपका सही है, पहला ऑप्शन सही है। सवाल था जबरदस्त क्वालिटी का, अच्छा क्वेश्चन था, इसको बोलते हैं अच्छे क्वेश्चन, और वो बहुत कम मिलते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। NDA 2010 का सवाल, आगे चलो, बोलो क्या कहना है सवाल के बारे में। एज इट इज करवाया हुआ है ये सवाल बेटा। इस बार AIRFORCE का जो एग्जाम था किसी बच्चे की शिफ्ट में मिला होगा, ये AIRFORCE के एग्जाम में यही क्वेश्चन था, same as it is ditto, one upon one plus e की पावर एक्स। अच्छा कोई दिक्कत नहीं है, ये भी एनसीईआरटी में ही है, ये भी एनसीईआरटी में से ही है, देख लेना जाके, one upon one plus e की पावर एक्स एनसीईआरटी है। और बेटा आप टेंशन ना लो, एग्जाम तक मैं एनसीईआरटी के टॉप क्वेश्चंस भी आपको करवाऊंगा, अभी तो बहुत कुछ आना बाकी है बेटा, है ना। हम ये दिखाना चाहते हैं लोगों को कि फ्री में भी सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है ना, फ्री में भी सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है। हाँ जी देखो जरा सर, ऐसे क्वेश्चन के अंदर डिफरेंशिएशन अवेलेबल करना होता है, डिफरेंशिएशन डायरेक्ट ये मत कर देना टिक, बच्चे डी पे टिक कर देते हैं, गलत हो जाएगा। डिफरेंशिएशन अवेलेबल होता है तब होता ही है, डिफरेंशिएशन नहीं है अभी। डिफरेंशिएशन अवेलेबल करने के लिए e की पावर माइनस एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, e की पावर माइनस एक्स इससे मल्टीप्लाई किया, e की पावर माइनस एक्स, e की पावर माइनस एक्स को इससे मल्टीप्लाई किया मैंने। देखो जरा, बोलो फिर कि सर अब देखते हैं सर e की पावर माइनस इंटू ई की पावर एक्स क्या हो गया, वन हो गया। अब मुझे बताओ क्या इसका डिफरेंशिएशन अवेलेबल है क्या, e की power minus x plus one इसको आपने टी माना, e की पावर माइनस एक्स का माइनस ई की पावर माइनस एक्स, वन का जीरो, डी एक्स बराबर कितना होगा, डी टी होगा। ये माइनस इधर से हटके इधर लग जाएगा। तो सर ये ऊपर वाली जो पूरी टर्म है, ऊपर वाली पूरी टर्म है वो किससे हटेगी, माइनस डी टी से, minus one upon t d t, और वन अपॉन टी का क्या होगा जी, लॉग टी प्लस का सी। यहाँ पे टी की वैल्यू रख दो आप, टी की वैल्यू क्या है, वन प्लस ई की पावर माइनस एक्स। इस माइनस को भी आप ऐसा करो यहाँ पे भेज दो, माइनस को जब आप t की पावर माइनस वन बनाओगे तो वो बन जाएगा log one upon t plus का c, log one upon t plus c, t की वैल्यू क्या है रख दो, तो ये आएगा सर आपका log वन अपॉन टी और टी की जगह है e की पावर माइनस एक्स प्लस का वन।
ठीक है, और इसको आगे आप चेंज करना चाहो चेंज कर सकते हो। इस e की पावर माइनस एक्स को लिखा मैंने वन अपॉन ई की पावर एक्स, एलसीएम लेने से इसके नीचे वन अज्यूम करके एलसीएम लेंगे जो ऊपर चला जाएगा, लॉग ई की पावर एक्स अपॉन ई की पावर एक्स प्लस का, ठीक है। लॉग में दो संख्याएं किसमें है, डिवाइड में है, अलग अलग लिखी जाएगी माइनस में, इस तरीके से लिखी जाएगी ये, और इसका बेस ई होता है तो ये हट जाता है, इसका मतलब x माइनस लॉग ई की पावर एक्स प्लस वन, ये आपका राइट आंसर आएगा। देख लो x minus log one plus e की पावर एक्स, सी ऑप्शन सही है सर, सी ऑप्शन आपका राइट आंसर। मिशन NDA बच्चे ने लिखा है सर मेरी शिफ्ट में था सवाल, ठीक है ना, ठीक है, हाँ आगे चलो, आगे चलो मेरे लाल, मेरे लाल, मेरे काले, मेरे पीले, मेरे गुलाब जामुन। ये सवाल आपको पहली ही क्लास के अंदर करवाया है, कॉन्सेप्ट की क्लास, कॉन्सेप्ट की क्लास इंटीग्रेशन का पार्ट नंबर वन के अंदर करवाया। बोल सेम डिट्टो। और कॉन्सेप्ट भी बता दूं क्या था, कॉन्सेप्ट ये था कि जब ऊपर पावर ज्यादा हो नीचे पावर कम हो तो डिवाइड करना, या फिर नीचे जो ब्रैकेट दे रखा है वो ब्रैकेट ऊपर बनाने की कोशिश करना। बोल ये कॉन्सेप्ट था। E की पावर x प्लस, हाँ जैसा भी आपको सिंपल लगे वैसे कर सकते हो, सवाल को करने के बहुत सारे तरीके होते हैं। बोलो बताया कि नहीं बताया? मैंने आपको ये कहा था कि x की पावर फोर प्लस वन जो है ना, इसको आप ऐसा लिख देना, x की पावर फोर एक माइनस कर दो, एक जब आप इसमें प्लस करोगे तो इसमें जुड़ जाएगा, दो हो जाएगा। ठीक है, देखो सोल्व करके ये आ रहा है कि ऊपर वाला कि हाँ सर आ रहा है, डिवाइड से बचने के लिए बता रहा हूं ऐसा, वरना डिवाइड करना पड़ेगा आपको। और नीचे कितना है, ये जो x की पावर फोर माइनस वन है, क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, x square plus one, x square minus one plus का टू, और नीचे जो दे रखा है आपका वन प्लस एक्स स्क्वायर, इसको दोनों के नीचे अलग अलग लिख लो, इसके नीचे भी लिख दो और इसके नीचे भी लिख दो। इससे सर आपका ये कटेगा। अब आप इंटीग्रेशन कर दो, एक्स स्क्वायर का x cube upon three minus one का एक्स, और इसका कि sir one upon one plus x square का टेन इनवर्स एक्स होता है, x cube upon three minus x plus two tan inverse x plus c. कौन सा ऑप्शन है सर? सी ऑप्शन। NDA 2010 का सवाल है, एज इट इज करवाया हुआ है, सेम डिट्टो करवाया हुआ है बेटा। ठीक है, क्या बात समझ में आ गई? देखते ही ऑप्शन आ गया इंटीग्रेशन के सवाल। बोलो क्या कहना चाहते हो उस सवाल के बारे में? NDA 2009 का सवाल, NDA 2009 का सवाल है, जादू हो गया।
हम्म हाँ जादू हो गया, जादू हो गया। देखो जरा नीचे वाली एक ही टर्म है, कॉन्सेप्ट देखो क्वेश्चन का क्या था। मैंने कहा था जब भी नीचे एक ही टर्म आए उस टर्म को ऊपर वाली दोनों टर्म के नीचे अलग अलग लिख दिया जाएगा, बोला था ना। बस कर दो ऐसा कि सर ए के नीचे हम लिखेंगे कोस स्क्वायर एक्स को, ए के नीचे कोस स्क्वायर एक्स को प्लस है sir b sine x upon cos square x. Cos square x को मैं cos x into cos x लिखूंगा, तो सर इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या, a sec square x plus b sine upon cos तो क्या हो गया टेन, तो ये तो हो गया टेन, और वन अपॉन कोस क्या हो गया कि सर सेक एक्स। बोलो मेरे लाल, बोलो तो सही, क्या आया कि नहीं आया। ए तो कांस्टेंट है, सेक स्क्वायर का क्या होगा tan x, b sec x into tan x का सेक एक्स प्लस का सी। बोलो आया कि नहीं आया। A sec x, a tan x, b sec x और प्लस का सी आपका राइट आंसर है, B option, B option, B option, B option right answer. और आज पहली बार भाई साहब मुझे लगता है आज मेरे लाल रिकॉर्ड बनाएंगे, तीस में से तीस सवाल का रिकॉर्ड बनाएंगे आज तो। पच्चीस प्लस तो प्रत्येक बच्चा करेगा, प्रीवियस ईयर के सवाल हैं सर ये, प्रीवियस ईयर के। देखते जाओ अभी आप, देखते जाओ, बताओ क्या गड़बड़ था सवाल में। सेक एक्स डिग्री था, sec x degree, sec x degree, हाँ जी सेक एक्स डिग्री। मैंने कहा था भाई कि डिग्री के अंदर कोई भी क्वेश्चन का सॉल्यूशन नहीं होता है, रेडियन में चेंज करना पड़ता है। रेडियन में चेंज करोगे पाई बटा एक सौ अस्सी से इसको मल्टीप्लाई कर दो, पाई बटा एक सौ अस्सी से जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तब रेडियन में चेंज होगा। सेक का मुझे बताओ, सेक का क्या होता है? सेक का होता है log sec x plus tan x, और एक होता है log tan pi by four plus x by two. क्या होता है? Log tan pi by four plus x by two, x पूरा माना जाएगा, ये पूरा x बाई टू, तो इसका मतलब पाई एक्स बटे दो का डिवाइड करोगे तीन सौ साठ आ जाएगा। इतना तो समझ में आया। अब गुरुजी आपने छेड़खानी करी है इसके वेरिएबल के साथ में, वेरिएबल के साथ में अगर आपने छेड़खानी करी तो आपको भुगतना पड़ेगा जुर्माना, और सर जो वेरिएबल का आपने मल्टीप्लाई किया उसका डिवाइड आपको करना पड़ेगा जी। तो ये एक सौ अस्सी ऊपर चला जाएगा, इसका मतलब एक सौ अस्सी बटा pi log tan pi by four, और आपको दिख रहा होगा दिख रहा है क्या कहीं? कहीं ना कहीं तो दिखेगा जरूर। 180 बटा पाई बताओ पहले तो कहाँ है कि सर इसमें पाई बटा 180 है, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया, देखो है ना, ये तो वैसे ही गलत हो गया, ठीक है, पहला वैसे ही गलत हो गया क्योंकि इसके अंदर एक्स डिग्री लिखा हुआ है, ठीक है जी, तो एक्स डिग्री को रेडियन में चेंज करना होता है। 180 बटे पाई वाला सही होगा, log tan pi by four plus x by two, x by two नहीं होगा, आंसर आएगा सर ये, आंसर आएगा डी ऑप्शन। इसके अंदर भी लोचा है थोड़ा सा, यहाँ पर सर पाई और आएगा। अच्छा जी, पाई की वैल्यू रख दी है, पाई की वैल्यू रख दी है आपने, और पाई की वैल्यू रख दी तो आंसर आ जाएगा सी ऑप्शन। पाई की वैल्यू रखने के बाद में सी ऑप्शन आएगा, पाई की वैल्यू रख दी 180, देखो तो जरा पहले देख लो सी ऑप्शन, सी ऑप्शन, हाँ जी, यहाँ से तो आपको 180 बटे पाई मिला, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। और यहाँ से आएगा sir log tan pi by four, और पाई की वैल्यू 180 रखोगे तो ये इसे कटेगा दो बार, pi by four plus x by two आएगा, pi by four plus x by two, कौन सा ऑप्शन है? सी ऑप्शन, ठीक है मेरे लाल। <laughs> अगला सवाल, अगला सवाल, अगला सवाल, ये है बढ़िया क्वेश्चन है सर, ये बढ़िया क्वेश्चन है, लेकिन ये भी एनसीईआरटी में ही है, टेंशन मत लो, एनसीईआरटी में ही है। NDA 2009 का सवाल, NDA 2009 का सवाल। क्वेश्चन में बेटा मेरे फिर से आपको फिर से बोलूँ मैं, बात वो की वही है, आपको डिफरेंशिएशन क्रिएट करना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा डिफरेंशिएशन किसका कहाँ अवेलेबल है, डिफरेंशिएशन कहाँ अवेलेबल है। लपेट दिया, चलो जी, चलो मेरे लाल बताओ फटाफट, समझो बेटा बात को कि सर ये जो सेक की पावर फोर है, टेन का डिफरेंशिएशन तो सेक स्क्वायर होता है, मतलब पावर दो ज्यादा है ना, तो आप इस सवाल को बेटा ऐसे कर सकते हो क्या, साथ देना मेरा एक बार, कि क्या इस सवाल को ऐसे लपेट सकते हैं क्या हम, कि सर टेन का डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर तो आया, डिफरेंशिएशन तो है लेकिन ये एक्स्ट्रा है, तो कोई बात नहीं, इसको लपेट देंगे। अभी देखो सेक स्क्वायर को लिखा जाएगा वन प्लस टेन स्क्वायर, तो ये आएगा tan square one plus tan square into sec square. बोल मेरे लाल, क्या डिफरेंशिएशन किसका दिख रहा है? दिख रहा है किसी का डिफरेंशिएशन? कि हाँ सर टेन का डिफरेंशिएशन दिख रहा है, टेन का डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर है, ठीक है। तो आप इसको इधर मल्टीप्लाई और एक बार इधर मल्टीप्लाई कर दो, उसके बाद में हम इसको लिख देंगे ऐसे टेन स्क्वायर प्लस टेन की पावर फोर इंटू एक्स और into sec square x d x. बोलो मेरे लाल, क्या ही दिखा क्या आपको, दिखा क्या?
दिख रहा है पक्का, दिखा? टेन एक्स का डिफरेंशिएशन ये रहा, इसका मतलब टी स्क्वायर का करूंगा तो मैं टी क्यूब अपॉन थ्री आएगा, टी क्यूब अपॉन थ्री आएगा, प्लस टी इसको माना था, इसका डिफरेंशिएशन अवेलेबल, टी बी की पावर फोर का क्या होगा, टी की power five upon five plus का सी। देख लो tan cube x plus tan की power five x upon five. हाँ जी गुरुजी ये रहा सी बी ऑप्शन आया बेटा। सवाल हार्ड तो नहीं है ना? अरे सवाल अपने आप को NDA का बताते हैं, हैं? ये सवाल अपने आप को NDA का बताते हैं। अब क्लास से पहले एक हज़ार लाइक करना तो आपका फर्ज बनता है भाई साहब। अगला सवाल ले लो जी, अगला सवाल डराने वाले क्वेश्चन भी है। ये देखो डराने वाला क्वेश्चन आ गया है, बच्चे को डराने वाला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, one upon sine square plus two cos square minus one. डराओ मत सवाल, बच्चों को डराओ मत, सवाल सिंपल है। कैसे? थोड़ा सा मैनेज आपको करना पड़ेगा, बस सवाल को थोड़ा सा मैनेज कर लो, आंसर आ जाता है। हाँ जी कैसे करेंगे मैनेज देखते हैं। ऊपर तो है डी थीटा, ठीक है जी। अगर मैं ये जो आपका साइन स्क्वायर है, इस साइन स्क्वायर को लिख दूं one minus cos square theta, कोई गड़बड़ करी मैंने? साइन स्क्वायर को वन माइनस कोस स्क्वायर लिख दिया, plus two cos square theta और माइनस वन। बोल बेटा वन से वन कटा, ठीक, ये माइनस कोस स्क्वायर, ये प्लस टू कोस स्क्वायर से कट गया, तो कहीं कोई गड़बड़ ना है सर, एक लाइन के अंदर आंसर आ सकता है। वन अपॉन कोस स्क्वायर हुआ सर सेक स्क्वायर थीटा, और सेक स्क्वायर थीटा का जब आप इंटीग्रेशन करने जाओगे तो वो होगा sir tan theta plus c. बोलो सही है कि नहीं है? Tan theta plus c, A option सही है। टेन थीटा प्लस सी आपका ए आंसर सही है सर, ए ऑप्शन सही है, ठीक है। अभी तो बेटा कल की क्लास में जो कॉन्सेप्ट आएंगे वो जहर कॉन्सेप्ट होंगे, ध्यान रखना, कल की क्लास मिस मत कर देना सुबह नौ बजे वाली, ठीक है, क्योंकि कॉन्सेप्ट में ही पूरी ताकत तो कॉन्सेप्ट में झोंक देता हूं मैं जी जान। उसके बाद में ये सवाल आपको लल्लू लगते हैं। चलो बताओ, हाँ सबको लेना है। संडे को मैराथन जो क्लास है ना वो सारे बच्चों के लिए है बेटा। ई की पावर एक्स माइनस वन, बोल मेरे लाल क्या है सवाल? ऐसा सवाल वन अपॉन ई की पावर एक्स प्लस वन, बोलो कि गुरुजी पूरे ब्रैकेट की पावर माइनस में थी, पूरे ब्रैकेट की पावर माइनस में थी, तो हम क्या करेंगे? NDA 2008 में ऐसा कैसा क्वेश्चन आया, रिपीट हुआ कि नहीं हुआ? रिपीट हो गया क्वेश्चन, कॉन्सेप्ट की क्लास में सिखाया, इससे पहले बता चुका हूं, वो 2011 में था शायद, और ये 2008 में है। सवाल करने का वही तरीका, e की पावर माइनस एक्स से लपेट दो, ऊपर मल्टीप्लाई नीचे मल्टीप्लाई कर दो, और नीचे जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो नीचे वाले टर्म का डिफरेंशिएशन है क्या कि नहीं है? नहीं है तो माइनस से मल्टीप्लाई कर दो। अब है क्या? हाँ है। वन का तो जीरो, इसका ये होता है, तो नीचे वाली इस पूरे ब्रैकेट का डिफरेंशिएशन अवेलेबल है, तो आएगा लॉग नीचे वाला ब्रैकेट, लॉग नीचे वाला ब्रैकेट आपका राइट आंसर।
Minus log one minus e की power minus x, minus log one minus e की power minus x plus c, C option सही है। ठीक है क्या? अब से सिंपल लगेगा है? हाँ जी बोल, कितनी बार पूछोगे, कितनी बार पूछोगे, कैसे कराओगे क्वेश्चन को, कैसे कैसे सवाल। एनसीईआरटी में क्या था, ऐसा का ऐसा ही क्वेश्चन आ चुका है, यहाँ पे कोस स्क्वायर था, इसने क्या दे दिया, साइन स्क्वायर। लपेट दो, सस्ते भाव में लपेट दो सवाल को। जानते हो आप, सब कुछ जानते हो वैसा, मुझे बताने की जरूरत नहीं होनी चाहिए इस सवाल को। तो question number twenty eight, question number twenty eight, वाह मेरे शेर देख, ये रहा कि गुरुजी ऐसा का ऐसा ही है, इसका डिफरेंशिएशन ये रहा पूरा, x ई की पावर x का डिफरेंशिएशन है। और जब डिफरेंशिएशन है तो सर इसको ऐसा लिख दूं क्या मैं, sine square t d t और वन अपॉन साइन स्क्वायर का कि sir cosec square t d t और सर कोसेक स्क्वायर का कि माइनस का कोट टी और माइनस का कोट एक्स ई की पावर एक्स प्लस सी। बोल क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का डी। आज मेरे लाल टारगेट बना रहे तीस में से कितने क्वेश्चन सही हुए, प्रत्येक बच्चे का दिल के साथ में कमेंट होना चाहिए। क्या फ्री में सिलेक्शन हो सकता है, करवा सकती है टीम पर भरोसा है ना आपको, तो सर होके रहेगा सिलेक्शन। अब हम भी देखते हैं सिलेक्शन होता है कि नहीं होता है, फ्री में भी होता है क्या। हाँ जी, square root x plus x की पावर माइनस वन, इसका इंटीग्रेशन आपको करना है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। सवेद चौहान हमारा भी कमेंट पढ़ लो बेटा, मैं किसी का कमेंट नहीं पढ़ पा रहा हूँ, है ना। हाँ जी बेटा, पावर माइनस है, पूरे की पावर माइनस है, पूरे की पावर माइनस को ऐसा लिख दूं क्या मैं, बोल मेरे लाल, सही है क्या, सही है, लिख दूं ऐसा, कोई दिक्कत कोई समस्या कोई परेशानी नहीं है। हाँ अब ये जो x है ना, इस x को अगर मैं ऐसा लिख दूं अंडर रूट x का स्क्वायर तो बात सही है, x को अंडर रूट x का स्क्वायर लिख दिया है ना, कौन सा गलत कर दिया, कोई गलत नहीं है। इस पूरे में से अगर मैं कुछ कॉमन ले लूं, अगर इस पूरे में से मैं अंडर रूट x कॉमन ले लूं तो ये तो वन, इसमें से एक अंडर रूट x बाहर आ गया, क्या बच गया under root x into d x. बोल मेरे लाल, बोल मेरे जवान, कहीं डिफरेंशिएशन है क्या कि हाँ सर, ये जो ब्रैकेट है इस ब्रैकेट का डिफरेंशिएशन है वन का तो जीरो और अंडर रूट एक्स का होता है one upon two under root x, तो दो से कर दो मल्टीप्लाई, दो का डिवाइड। आप मुझे बताओ इसका डिफरेंशिएशन अवेलेबल है, वन का तो जीरो, अंडर रूट एक्स का one upon two under root x, ये रहा पूरा का पूरा, ठीक है। तो जब नीचे वाली टर्म का डिफरेंशिएशन ऊपर अवेलेबल होता है तो आंसर आता है लोग नीचे वाला ब्रैकेट, लोग नीचे वाला ब्रैकेट, लोग नीचे वाला ब्रैकेट, ये रहा भाई। बोलो आया क्या, log one plus two log one plus root x plus c, कौन सा ऑप्शन, बी बी, सकता ना बी बी पे, हाँ छाती फाड़ दी सवाल की। ले बेटा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस तेरे सामने है, सब कुछ तेरे सामने है। Sec x into cosec x d x log g x plus c आपका राइट आंसर। देखो भाई क्या होगा, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर बताना।
जी एक्स जो फंक्शन है वो क्या हो सकता है? Sec x into cosec x है question, sec x into cosec x बताना, बोलो फटाफट। Sec x into cosec x. चलो ये क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए दे दिया जाए। चलो बेटा, है ना, ये सवाल आपको देता हूं मैं होमवर्क के लिए। चल मैं देखता हूं मेरे लाल कितने सवाल सही करे हैं। ये है होमवर्क का सवाल। हिंट बता दूं सवाल में, हिंट बता दूं, हिंट ये है कि इसको साइन कोस में चेंज कर लेना बेटा, है ना, इसको साइन कोस में चेंज कर लेना और साइन कोस में चेंज करने के बाद में साइन कोस में चेंज करोगे तो ये आ जाएगा sir one upon sine x into cos x, दो से मल्टीप्लाई दो का डिवाइड, टू से मल्टीप्लाई किया, ये फॉर्मूला बन गया सर किसका, साइन टू एक्स का। और साइन टू एक्स को जब आप ऊपर लेके जाओगे, साइन टू एक्स को ऊपर लेके जाओगे तो वो क्या बन जाएगा, कोसेक टू एक्स बन जाएगा। कोसेक टू एक्स का आपको इंटीग्रेशन करना है, क्या होता है, अरे ध्यान है क्या, कोसेक टू एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है मेरे लाल, बताओ मुझे फटाफट। चलो कर ही लो रे यार, क्या होमवर्क है ना, लगा दो लगा दो लगा दो फटाफट। कोसेक का इंटीग्रेशन, कोसेक एक्स का इंटीग्रेशन गुरुजी log cosec x minus cot x भी होता है, log tan x by two भी होता है। तो ये आएगा sir log tan x by two, लेकिन x की जगह मेरे लाल क्या है, टू एक्स। तो इसको जब आप टू एक्स से डिवाइड करोगे तो सर ये एंगल आपका हो जाएगा x, लेकिन x के साथ में छेड़खानी करिए आपने यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई करके, तो दो का डिवाइड भी करना पड़ेगा। इसका मतलब आप समझे क्या, दोनों को कंपैरिजन करोगे तो क्या पाओगे कि सर आएगा tan x, tan x. C option आपका राइट आंसर। डी कहाँ से आया बेटा, डी तो ये पूरा आया, डी तो ये पूरा है, है ना, डी तो ये पूरा है। आपका जो आंसर आया वो आया ये, ये आया आंसर, जबकि आपको इससे कंपैरिजन करवा रहा है, लॉग लॉग से कैंसिल हुआ, gx के बराबर टेन एक्स आया, कहां दिक्कत है, सी ऑप्शन। NDA 2006 का सवाल, लपेट डाला, सस्ते भाव में लपेट डाला। अब बेटा आज की क्लास के लिए प्रत्येक बच्चे का कमेंट होना चाहिए, है ना, दिल से पढ़ाते हैं, दिल से सिलेक्शन, दिल से आपका कमेंट आना चाहिए, फ्री में सिलेक्शन हो सकता है, है ना। अगर टीम आपके साथ में बिल्कुल रेगुलरिटी रूटीन के साथ में पूरे दिल से कोई काम अगर करता है ना तो सिलेक्शन हो सकता है, बी पॉसिबल, पॉसिबल है। और हमारा टारगेट है इस बार 105 क्वेश्चन सही करवा के दिखाएंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन स्टार्टिंग से चैप्टर वाइज चैप्टर आपका चल रहा है और अभी तो सर संडे को भी भंडारा आना बाकी है, टेंशन मत करो, आपका कॉन्सेप्ट भी कंप्लीट होगा, प्रैक्टिस भी कंप्लीट होगी और प्रैक्टिस का रिविजन भी होगा। बेटा वादा है टीम RS SIR का कि हर मोड़ पर लास्ट तक आपके साथ में रहेंगे हम। चलो बेटा अपना स्कोर जरूर कमेंट करिएगा। मैं मिलता हूं आपसे कल की क्लास में सुपर डुपर कॉन्सेप्ट के साथ में सुबह 9 बजे। अगर आपको लगता हो कि यार टीम एफर्ट्स लगा रही है तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ में दिल के साथ में शेयर करना। प्रत्येक बच्चा 5 बच्चे को बताएगा आज जाते ही, ठीक है। <laughs> All the best, love you guys.